Hello students, welcome to your YouTube channel Jai Bajrang coaching. Students, आज हम लोग यूपी board के जो 2020 में one word substitution पूछे गए थे उसके बारे में जानेंगे, ठीक है, और अच्छे से उसके बारे में समझेंगे ताकि आने वाली परीक्षाओं में हम लोग ऐसे क्वेश्चन का आंसर आसानी से दे सकें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा पहला जो one word substitution है वो क्या है। The remedy for all diseases, सभी बीमारियों की दवाई, ठीक है। रेमेडी मतलब होता है कि दवाई या होता है निदान, ठीक है। तो डिजीजेज मतलब हो जाएगा बीमारी, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो होगा panacea, P A N A C E A, ठीक है, पनेशिया, याद रखिएगा, ठीक है ना। जो नेक्स्ट है हमारा वो है that which can't be believed, ऐसी चीज़ जिस पर विश्वास न किया जा सके उसको कहते हैं incredible, I N C R E D I B L E, incredible, अविश्वसनीय, ठीक है। दूसरा क्या हो जाएगा, that which can't be believed, इसका आंसर क्या हो जाएगा, इनक्रेडिबल। क्लियर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, a person widely known for evil deeds, एक ऐसा व्यक्ति जो कि वाइडली विस्तृत रूप से नोन जाना जाता है, फॉर इविल डीड्स, बुरी कार्यों के लिए यानी खराब कार्यों के लिए जाना जाता है, उसको कहते हैं नोटोरियस। ऐसा व्यक्ति जो कि गलत कार्य करता है, जो कि गलत कार्य के लिए विख्यात हो, मतलब कुख्यात उसको बोलते हैं, जैसे चोर, डाकू, बदमाश, ऐसे लोग, उसको नोटोरियस बोलते हैं, ठीक है। डियर स्टूडेंट, चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, इनकैपेबल ऑफ बीइंग डिफीट, जिसे हराया न जा सके, जिसे हराया न जा सके उसके लिए जो वर्ड होता है उसे कहते हैं इनविंसिबल। इनविंसिबल मतलब होता है अजेय, जिसे हराया न जा सके। क्लियर है। चलिए स्टूडेंट नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, अ लिस्ट ऑफ बुक्स, यानी एक लिस्ट जो है बुक का, जो किताबों का जो लिस्ट होता है उसे कहते हैं catalogue, C A T A L O G U E, catalogue. Catalogue मतलब क्या होता है, किताबों का एक लिस्ट। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, which can't be reached, which can't be reached, जहां पहुंचा न जा सके उसको इंग्लिश में कहते हैं एक वर्ड में इनएसेसिबल। क्या कहते हैं, inaccessible, I N A double C E double S I B L E, inaccessible, जहां पहुंचा न जा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अ क्राउड ऑफ लिसनर्स यानी श्रोतागण, लिसनर्स मतलब होता है श्रोतागण, क्राउड मतलब होता है भीड़, श्रोतागण का भीड़ जिसे हम लोग ऑडियंस कहते हैं, ये तो आप लोग जानते ही होंगे। अ क्राउड ऑफ लिसनर्स जिसे क्या कहते हैं? Audience, A U D I E N C E, audience, audience मतलब होता है श्रोतागण, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा legal end of a marriage, एक ऐसा विवाह जिसका कानूनी रूप से अंत कर दिया जाए। लीगल मतलब होता है कानूनी रूप से, उसे क्या कहते हैं? डाइवोर्स यानी कि तलाक, ठीक है। D I V O R C, divorce, divorce मतलब तलाक हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट जो हमारा है that which can't be read, जिसे पढ़ा ना जा सके, that which can't be reach read, जिसे पढ़ा ना जा सके उसे क्या कहते हैं? इलिजिबल। इलिजिबल, इलिजिबल मतलब होता है अस्पष्ट। क्लियर है। इलिजिबल मतलब अस्पष्ट, that which can't be read, जिसे पढ़ा न जा। नेक्स्ट जो है अ सेल्फिश पर्सन, एक स्वार्थी व्यक्ति, who always think of himself, जो सदैव हमेशा अपने बारे में ही सोचता है। ऑलवेज मतलब सदैव या हमेशा, थिंक्स माने सोचता है, ऑफ हिमसेल्फ अपने बारे में ही सोचता है, उसको क्या कहते हैं? ईगोइस्ट, घमंडी, ठीक है। क्या कहते हैं? ईगोइस्ट। ईगोइस्ट मतलब होता है घमंडी, E G O I S T, egoist. Next हमारा जो है one who speaks on behalf of others, one who speaks जो बोलता है, ऑन बिहाफ ऑफ दूसरे के स्थान पर, अदर्स, अदर्स मतलब क्या हो जाए? दूसरे के स्थान पर, ऑन बिहाफ ऑफ मतलब होता है की ओर से, ठीक है। उसको क्या कहते हैं? Spokesperson, spokesperson, S P O K E S P E R S O N, spokesperson मतलब दूसरे के बिहाफ पर बोलना, दूसरे की ओर से बोलना, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा है child born after the death of his father, ऐसा बच्चा जो अपने पिता के मृत्यु के बाद पैदा हो उसे कहते हैं posthumous, P O S T H U M O U S, posthumous मतलब अपने पिता के मृत्यु के बाद पैदा होने वाला बच्चा, ठीक है। नेक्स्ट जो है one who leaves the country to settled everywhere, ठीक है। वन हु लीव्स जिसने त्याग दिया हो, द कंट्री देश को, टू सेटल एवरीवेयर कहीं और रहने के लिए, उसको कहते हैं इमाइग्रेंट। क्या बोलते हैं? इमाइग्रेंट यानी कि प्रवासी, ठीक है। जो नेक्स्ट हमारा है वो है a person who lives by himself, एक व्यक्ति जो स्वयं के लिए जीता है उसको कहते हैं रिक्लूज। रिक्लूज मतलब होता है वैरागी, जो कि सिर्फ स्वयं के लिए जीता है। जैसे देखते हैं आप लोग कि जो साधु संत हैं वो स्वयं भ्रमण करते रहते हैं, उनसे किसी से कोई रिश्ता नहीं होता, उसको कहते हैं रिक्लूज। क्लियर है।
नेक्स्ट जो है वो क्या है, हार्ड टू प्लीज, जिसे खुश करना बहुत कठिन हो, जिसे खुश करना बहुत कठिन हो, हार्ड टू प्लीज, उसको क्या कहते हैं, फास्टिडियस। क्या बोलते हैं, फास्टिडियस माने होता है जिसे खुश करना पसंद, अ, मतलब कि बहुत कठिन हो। और फास्टिडियस का मतलब होता है दुराराध्य, जिसे खुश करना बहुत ज़्यादा कठिन हो। नेक्स्ट क्या है, अ सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट, एक मतलब र-, सरकार का एक तंत्र, इन विच जिसमें ऑल द वोटर्स, सभी वोटर ऑफ ए कंट्री, एक देश के, can vote to elect their government, अपने गवर्नमेंट को चुनने के लिए वोट देते हैं, उसे क्या, उस व्यवस्था को क्या कहते हैं, यानी उस सिस्टम को, यानी सिस्टम माने होता है व्यवस्था, क्या कहते हैं, डेमोक्रेसी। जैसे भारत एक लोकतांत्रिक देश है, भारत में क्या है, डेमोक्रेसी है। क्लियर है। नेक्स्ट हमारा है a person who studies or write about history. A person who studies, एक व्यक्ति जो कि स्टडी करता है, अध्ययन करता है, आर राइट्स या लिखता है अबाउट हिस्ट्री, इतिहास के बारे में, उसे क्या करते, कहते हैं, हिस्टोरियन। क्या बोलते हैं, हिस्टोरियन। क्लियर है। नेक्स्ट जो हमारा है समटाइम्स, कभी-कभी, that we solve all the problems of a particular situation, एक ऐसी स्थिति जबकि किसी भी समस्या का, यानी कभी-कभी हर समस्या का समाधान निकल जाए, ऑल द प्रॉब्लम, सभी प्रॉब्लम्स का, अ पार्टिकुलर सिचुएशन, एक विशेष स्थिति में, उस स्थिति को भी पनेसिया ही बोलते हैं, मतलब कि सभी समस्याओं का निदान। ठीक है, क्लियर है। सभी सम-, सभी समस्याओं के निदान को क्या कहते हैं, panacea. Sometimes that will solve all the problem of a particular situation, एक विशेष स्थिति में सभी समस्याओं का हल। ठीक है, आज का जो लास्ट वर्ड है वो है right to stop a law from being passed or a decision from being taken. Right to stop, रोकने का अधिकार, राइट माने अधिकार होता है, अ लॉ एक नियम को, फ्रॉम बीइंग पास जिसे पास होने से रोका जा सके, आर अ डिसीजन या निर्णय, फ्रॉम बीइंग टेकन जिसे लेने से रोका जा सके, उसे क्या कहते हैं, वीटो। जैसे कि आप लोग देखते हैं भारत जब भी कोई भी नियम मतलब पाकिस्तान के विरुद्ध लाता है प्रस्ताव यूएनओ में, तो प-, चीन क्या करता है, वीटो पावर का प्रयोग करता है। तो वीटो पावर मतलब होता है निषेधा, निषेधाधिकार। ठीक है, वीटो पावर मतलब क्या होता है, निषेधाधिकार। यहाँ तक आज बस कंप्लीट हो चुका है, इसके आगे हम नेक्स्ट video में देखेंगे। थैंक्स।